वजन बढ़ना जितना आसान है उसे घटाना उतना ही मुश्किल। वेट लॉस करने में पसीने छूट जाते हैं। स्ट्रिक्ट डाइट डाइट और घंटों जिम में पसीना बहाने के बावजूद कई बार हाथ लगती है तो बस निराशा। तो अगर आप भी अपने बढ़े हुए वजन, वेट गेन से परेशान हैं और इसे कम करने के लिए जिम में घंटों एक्सरसाइज, डाइट शाइट सब कुछ कर चुके हैं, फिर भी वजन कम, वेट लॉस नहीं हो रहा, तो आइए आज हम आपको बताते हैं छह ऐसी चीज़ें जो आप अगर सुबह के वक्त करेंगे तो इससे आपका वजन तेजी से कम होगा और आप एकदम फिट फिटनेस और परफेक्ट बॉडी पा सकेंगे। जी हाँ, अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो आपको सुबह जल्दी उठने की कोशिश करनी चाहिए। आयुर्वेद के अनुसार सुबह जल्दी उठने से कई रोगों से छुटकारा मिलता है। सुबह उठते ही आप सबसे पहले गुनगुने पानी का सेवन करें, क्योंकि इससे आपकी बॉडी को डिटॉक्सिफाई होती है, जो वेट लॉस में मदद करता है। आप साधारण पानी की जगह गुनगुने पानी में नींबू का रस डालकर भी पी सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि सुबह के समय हमें कितना पानी पीना चाहिए, तो एक्सपर्ट्स के अनुसार सुबह के समय 500 मिलीलीटर पानी पीने से मेटाबॉलिज्म 30% तक बढ़ जाता है। ऐसे में आप 500 मिलीलीटर या एक से दो गिलास पानी का सेवन सुबह के समय जरूर करें। वेट लॉस के लिए जिम में वेट लिफ्टिंग करने की जगह अगर आप साधारण वर्कआउट जैसे aerobics, brisk walk, cycling, swimming भी करते हैं तो आपका वजन तेजी से कम होने लगता है। न्यूट्रिशन भरपूर नाश्ता करें। अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो आपको ब्रेकफास्ट में पोषक तत्वों से भरपूर चीज़ों का सेवन करना चाहिए और कभी भी अपने ब्रेकफास्ट को स्किप नहीं करना चाहिए। आप इसमें प्रोटीन, फाइबर, जूस, फल, ओट्स आदि चीज़ों को शामिल कर सकते हैं। सुबह की धूप जरूर लें। कई रिसर्च में यह बात साबित हो चुकी है कि सुबह की धूप हमारे शरीर के लिए बेहद फायदेमंद होती है। ये न सिर्फ हमें स्वस्थ रखती है बल्कि वजन को कम करने में भी मदद करती है। अस्वीकरण सलाह सहित यह सामग्री केवल सामान्य जानकारी प्रदान करती है। ये किसी भी तरह से योग्य चिकित्सा राय का विकल्प नहीं है। अधिक जानकारी के लिए हमेशा किसी विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक से परामर्श करें। धन्यवाद।